हाई स्टुदेंट्स वेलकम तो आरस्पी दफिजिक्स बाई रोहन सर्व तोड़े यह स्टार्टिंग दा एप्लिकेशन ऑबाइट सेवर्स लो और हमें एक रिंग लेना है और इस रिंग के द्वारा एक प्रोडूस होने वाला मैगनेटिक फिल्ड किसी भी एक्ट्रेंट है पीपर फाइंड आउट करना है और यदि इस रिंग के अंदर अलेक्ट्रक्रंट फ्लो कर रहा है तो स्टाट है इधर हमने यह रिंग लिया है यह रिंग का और सेंटर होगा यह सेंटर से जो भी लाई निकलेगी वह इस रिंग का एक्सेज होगा और यह जो पी-point है जि हैं यहां से डीर्य हूं लेक्टर्पक है कि तरफ और यहहां पटर कि साथ कितने के एंगल बना रहे हैं 5, okay, now we will start the derivation, पहले हम electric, यह जो length element और यह जो electric current है, इसके direction देख लेते हैं, और यह देख लेते हैं, कि यह जो ring है, वो किस तरीके से इस board पर रखा हुआ है, यदि यह original हो तू, देखो, basically, आप लोगों को दिखाई दे रहा हुगा, कि ring जो है, इस board के plane के साथ रखा हुआ है, उसके along रखा हुआ है, ऐसा नहीं है, यह से मान के चलो, यह एक circle है, यह circle, यदि मैं इस तरीके से रखता हूँ, तो आप लोग बोलोगे, कि मैंने इसको, इस board के plane के साथ, perpendicular angle, means 90 degree के angle, बनाते हुए रखा है, और यदि मैं इस तरीके से रख देता हूँ, इ plane के along रखा हुआ है, तो basically यह जो position है वो ऐसे नहीं है, वो इस तरीके से है, कि ring इस plane के perpendicular, means 90 degree के angle बनाते हुए रखा है, okay, now, हमें इस P point पर magnetic field का magnitude निकालना है, सबसे पहले हम मैं एक point समझा देता हूँ, कि मान लो यह एक straight wire है, इसके अंदर electric current की flow करने की direction यह है, मुझे इस P point पर निकालना है magnetic field, और इस Q point पर निकालना है magnetic field, और इन दोनों points पर magnetic field की direction निकालनी है, तो मैंने बताया था, last lecture में पढ़ा था, right hand thumb rule, यह फिर right hand screw rule, follow करोगे, तो सबसे पहले, electric current की direction में थम रखा, और इस P point पर की direction में मैंने four fingers को रखा, और उनको close करने line lines जो होंगी, वो अपनी direction soar करेंगी, यदि मैं आपसे बोलूं कि इस P point पर हमें direction of magnetic field निकालनी है, केवल इस point पर cable, केवल इस point पर, तो हमें पता है कि closed curves है, closed curves, अब यदि closed curves है, तो किसी भी point पर यदि direction find out करने की courses करूं, तो वो direction क्या होगी, tangent to that closed loop, और यदि ये इस wire से R distance पर है, तो ये R किसका काम करेगी, radius का काम करेगी, और आप लोग क्या देख रहे हो, कि radius और उस point पर magnetic field की direction के बीच कितने डिगरी का इंगल बना, 90 डिगरी का इंगल बना, तो उसी तरीके से, इस P point पर किसी भी length element से, जो magnetic field की direction होगी, वो उस distance के साथ, distance ये वाली line, इस line के साथ 90 डिगरी का इंगल बनाएगा, लेकिन किस direction में बनाएगा, उसको हमें देखना होगा, देखो, कि ये DL length element है, current की जो direction थी, वो हमने देखा था, कहां थी, उपर वाले part के अंदर, दोबारा से देखते हो, उपर वाले part के अंदर, आपकी की तरफ थी, तो मुझे right hand यूज करना है, और उस direction में थमको रखना है, और देखो, four fingers, p point इधर है, figure के अंदर, तो मैंने right hand को रखा, और four fingers को close करने की कोशिस की, तो close करने की कोशिस कर रहा हूँ मैं, तो कहां जा रही है, उपर गी तरफ, इसका मतलब, जो उपर वाला ज इसकी वज़े से, जो magnetic field यहां पर करियेट होगा, उसकी direction opposite होगी, इसका मतलब, वो downward होगी, ओके, तो यहां से पता चल गया, according to right hand screw rule, और right hand thumb rule, जो direction होगी, वो उपर की तरफ होगी, इस length element से, और इस S के साथ, इने degree का angle बनाएगा, 90 degree का, तो 90 degree का angle बनाएगा, तो वो इस से, बनेगा, 90 degree का angle, sorry, यह 90 से थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, तो यहीं बनेगा, इस तरीके से, इस इस दा, 90 degree angle, and this is the deal, this is the deal, दोनों का magnitude same है, तो दोनों same amount में magnetic field create कर रहे होंगे, पीपर, तो इस की वज़े से, जो direction होगी, इस इस S के साथ, किने degree का angle होगा, 90 degree का angle होगा, तो यहां से 90 degree का angle बनाएगा, तो वो किस तरीके से होगा, इस तरीके से, 90 degree का angle, और जो magnitude होगा, magnetic field का, वो भी कितना होगा, same ही होगा, जतना इसने किया था, तो यदि हमने मानते हैं, कि इसके द्वारा जो magnetic field create हुआ है, वो कितना हुआ है, डीबी, तो इसकी वज़े से भी कितना होगा, डीबी, अब यह जो दोनों हमने magnetic field, इस point पर निकाले हैं, वो एक line पर नहीं है, त तो इसलिए ना तो add हो सकते हैं, और ना ही subtract हो सकते हैं, तो इसका मतलब हमें इनके parse करने पड़ेंगे, इनको divide करना पड़ेगा, इनके factors की form के अंदर, तो इस db को ज़दी हम तोड़ते हैं, तो एक direction इसमें होगा, और एक direction इसमें होगी, ऐसे ही ज़दी इस db resultant magnitude को नीचे की तरफ होगा और एक उपर की तरफ होगा, यह नीचे की तरफ हो गया और यह उपर की तरफ हो गया, ओके, यहां से हमने नकाला था यह magnitude इसकी वज़े से और यह वाला magnitude इस length element की वज़े से, तो हमने इनको two factors में divide किया था, यह db इस वाली line में और इस वाली line में औ और ये वी सेथिफेटि, इस वालिरेक्शन के अंदर और इस वालि डारेक्शन के अंदर, अब हम्हें बता है कि किसी भी रिजल्टंट वेक्टर को यदि हम डिवाइड करते हैं, तो एक लाइन होती है कोस्ट थिटा यह एंगल और लेडी 90 डिग्री का है अब मैं इस एंगल को find out करना चाहता हूं कि यह एंगल कितने डिग्री का होगा इसका magnitude कितना होगा सबसे पहले यदि मैं केवल इस वाले एंगल की बात करूं तो यह वाला एंगल कितना होना चाहिए देखो टोटल यह एंगल कितना है 90 डिग्री का है मैं उसमें से 5 एंगल सब्ट्रेक्ट कर दूं तो यह वाला एंगल निकल करके आएगा इसका मतलब वह एंगल कितना होगा 90 माइनस 5 तो यह वाला जो एंगल आ गया वह कितना आ गया 90 माइनस 5 अब मुझे पता है यह वाला एंगल 90 डिग्री का है उसमें से मैं इस 90 माइनस 5 को माइनस कर दूं तो मेरे पास यह वाला एंगल निकल करके आएगा तो यह हो गया कितना 90 माइनस 90 माइनस 5 कितना बचा 90 माइनस 90 माइनस 5 कितना बचा 90 माइनस 90 प्लस 5 कितना बचा 5 अगल इट मेंजस अंगल इस अंगल इस फाई ऐसे ही ये लाइन हो जाएगी db cos phi और ये वाला हो जाएगा db sin phi अब देखो ये db cos phi और ये db cos phi डोनों का जो magnitude है वो सेम है लेकिन direction opposite है तो ये क्या हो जाएगा cancel out to each other तो हम इसको cancel कर सकते हैं and this db sin phi and this db sin phi दोनों same direction के अंदर है इसका मतलब ये दोनों add हो जाएगे तो निकालते हैं कि resultant magnitude कितना होगा then total resultant magnitude will be total db is equal to db sin phi plus db sin phi that is 2 db sin phi consider it as equation number 1 अब now this db this db is according to bio saver's log कितना होता है db is equal to mu naught over 4 pi i dl sin theta divided by r square और r square यहाँ पर कितना है s तो कि dl और p के बीच में कितने distance है s तो ये हो जाएगा यहाँ से s square अब बात करते हैं इस theta value के कि ये theta कितना होगा हमें पता है कि ये theta angle जो होता है वो dl और r के बीच में होता है अब यहाँ पर dl सामने की तरफ है ये वाला point मैंने पहली बताया था ring perpendicular to this plane रखी हुई है तो dl की direction सामने की तरफ होगी r की जो direction है इसके along है plane के इस board का जो plane है उसके along है और dl ऐसे है perpendicular तो कितना angle बना 90 degree तो so theta will be 90 degree और theta 90 होगा तो sin 90 is 1, 1 रखोगे तो कितना हो जाएगा db is equal to new naught over 4 pi idl divided by s square इसको मने मालने है कि उस नमबर 2 अब इस 2 को 1 में रख सकते है then total db is equal to 2 multiply by new naught over 4 pi idl divided by s square and multiply by sin 5 2 से 4 को कर सकते है 2 बार अधा what is the value of sin 5 in the triangle यह triangle देख रहा है aop in triangle aop right angle triangle है यह तो right angle triangle है तो यहां से हम sin 5 निकाल सकते है easily sin 5 होता क्या है perpendicular over hypotenuse तो perpendicular यहां से कितना होगा यह हो जाएगा यहां से perpendicular that is a o और a o की value कितनी है यह है a and h hypotenuse will be a p p और a p की value कितनी है s इसको मिने माल लाए कि question number 3 और इसको इसमें put करोगे तो यहां से हो जाएगा total db is equal to mu naught over 2 pi idl divided by s square multiply by e by s यह हो गया यहां से mu naught over 2 pi idl a divided by s q इसको मिने माल लिया total db और इसको मिने माल लिया s q से number 4 this is the total db अब this is the db means small amount of the magnetic field इसको हमें integrate करना पड़ेगा पूरे ring के लिए find out करने के लिए क्योंकि ये तो cable हमने ये length element और ये length element दो length element से निकाला है इसको हम integrate करेंगे full ring के लिए तो हमारे पास total magnetic field find out हो जाएगा तो integrate करोगे equation number 4 को on integrating equation number 4 तो इसको equation number 4 को इसको integrate करेंगे तो ये आजाएगा B and integration of mu not over 2 pi I DLA divided by S2 अब इसके अंदर जो limit होगी lower limit और upper limit वो क्या होगा देखो ध्यान से कि इस DL length element से half ring covered हो रही है और इस DL length से half ring covered हो रही है इसका मतलब हमने दौनों के लिए पहली ही निकाला था तो half half cover हो रही है इसका मतलब length elements है तो पहले तो ring का total length कितना होता है total length होता है किसी भी ring का कितना होगा 2 pi into its radius that is 2 pi A क्योंकि A इसकी radius है और half part के लिए कितना होगा pi A so lower limit is 0 and upper limit is pi A then B is equal to अब जिसका इस integration होगा cable DL का integration होगा तो mu naught over 2 pi A divided by S cube ये बहर आजाएगा integration से और ये हो जाएगा आई और आएगा बहर ये रह गया अंदर कितना DL only DL and limits are 0 to pi A उसके बाद हम इस DL का integration करेंगे और DL का integration करोगा तो कितना होगा B is equal to mu naught divided by 2 pi A I divided by S cube the integration of DL is L and the limits are 0 to pi A अब इस limits को हम रख सकते हैं limits को हम कैसे रखते हैं सबसे पहले upper limit उसके बाद minus and then lower limit तो ये हो जाएगा यहां से B is equal to mu naught divided by 2 pi A I divided by S cube and this is pi A minus 0 then B is equal to mu naught over 2 pi A I divided by S cube multiply by pi A and pi से pi cancel हो गया तो ये आगया B is equal to mu naught A square A square divided by 2S cube this is the magnetic field created by this ring अब ये इस ring के साथ और बहुत सारी rings connected है जैसा कि basically हम spring देखते हैं spring में बहुत सारी rings आपस में connected होती हैं तो ये दि हमारे पास n number of rings हों तो n number of rings होंगी तो क्या हो जाएगा पी इज इन वैरिएशन मेंस इस पी पॉइंट की हम जो लोकेशन है उसको चेंज कर दें फर्स ये जो पी पॉइंट है यदि हम सेंटर ओपर ले करके आएं तो क्या होगा दैन इस पी पॉइंट को हम इस तो क्या होगा और यदि एक ऐसे पॉइंट पर पी सिट्वेटेड है कि वह यह जो इसकी रीडियस है उससे बहुत ज्यादा लार्ज है तो क्या होगा इसका मतलब हमरे पास तीन स्पेशल के से जोंगे इसको समझने के लिए लिए लो टेंग दा सिक्रिन सौर्ट दैन संप्रिक्श सिट्रों ौफरेंग सिट्वर फोंगे इस अइसकोड grosse सिक्वारत अपर पराजाए तो R की वैलू कित्मी होगी R विल बी 0 रिल धी 0, put this r is equal to 0 in this equation, then b is equal to mu naught a square i n divided by 2s cube, लेकिन आप इस equation के अंदर r तो नहीं है, तो इसका मतलब क्या होगा, कि हमें सबसे पहले इस s की value को रखना होगा, और किस form में रखना होगा, r की form में, तो इस aop triangle के अंदर हम s की value निकाल सकते है, s की value कितनी होगी, ध्यान से देखो, कि aop, एक right angle triangle है, so by with the help of the pythagoras theorem, a square plus r square is equal to s square, और s की value कितनी होगी, a square plus r square, और उसकी total power कितना होजएगा, 1 by 2, it means, s is equal to r square plus a square whole to the power 1 by 2, this is the value of s, now put this value here, b is equal to mu naught a square i n divided by 2 into r square plus a square to the power 1 by 2 and whole power is 3, now you can put the value of r here, r की value कितनी है, 0, then b is equal to mu naught a square i n divided by 2, r की value को तो 0 रखोगे, तो यह होजएगा, a square to the power 1 by 2 and whole power is 3, then calculate it, b is equal to mu naught a square i n divided by 2, square से यह कट जाएगा, that is a cube and a square से यह कटेगा, तो b की value कितनी हाएगा, यहाजए, mu naught i n divided by 2 a, this is the magnetic field, if p point is at the center of this ring, now we will talk about the case number 2nd and 3rd, second case is, if p point is at circumference, circumference पर होगा, it means, यहाँ होगा, और यहाँ होगा, तो इसका मतलब क्या है, कि जो r बनने वाली है, वो इस a के बराबर होगी, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक भी तो क्या है, radius, और यह भी क्या है, radius, it means, if p point is at circumference, it means, r is equal to a, अब इस r की value को a के बराबर रखना होगा, किस equation के अंदर, जो equation यहाँ लिखी होई थी, और वो equation कितनी थी, b is equal to mu naught a square i n divided by 2s cube, then b is equal to mu naught a square i n divided by 2s cube, और s की value हमा अल्री रख चुके है, that is r square plus a square to the power 1 by 2 and whole power is 3, now put the value of r, that is equal to a, then b is equal to mu naught a square i n divided by r की value को a रखा, that is 2, जब r की value को a रखोगे, तो यह कितने हो जाएगा, a square, a square plus a square, that is 2a square, तो यहाँ से कितना हो जाएगा, 2a square to the power 1 by 2 and whole power is 3, तो इसको solve करोगे, तो यहाँ से कितना हो जाएगा, यह b is equal to mu naught a square i n divided by 2, तो को इससे बाहर ले करके, पहले अंदर ही रखो इसको, तो यह अंदर रखोगे, क्योंकि उपर पाबर whole भी 3 है, तो यह हो जाएगा, 2 power 1 by 2 and a square की पाबर 1 by 2 है, तो वो तो रहेगा a and whole power is 3, then b is equal to mu naught a square i n divided by 2, यहाँ से कितना हो जाएगा, 3 को अंदर multiply करोगे, क्योंकि वो पाबर है, तो यह कितना हो जाएगा, 2 की पाबर हो जाएगी, 3 by 2 and a की पाबर हो जाएगी यहाँ से 3, then you will solve it, then यहाँ से कितना हो जाएगा, पहले तो इसको कट कर लो, इससे यह कट हो जाएगा, mu naught i n divided by, bases are same 2 and 2 and power is, इस 2 की पाबर कितनी है, 1, इस 2 की पाबर कितनी है, 3 by 2 and 1 plus 3 by 2 is 5 by 2, that is equal to, यह हो जाएगा, यहाँ से, 2 to the power 5 by 2 multiply by a, this is the magnetic field, if that point P is at the circumstance of that ring, now the case third, if that point P is very very far away from this ring, it means, कि ऐसी situation हो, कि जो यह R distance बनने वाली है, उस P point की from the center O, वो इस A, radius से बहुत जादा ग्रेटर हो, that is, R is very very large than A, and if this R is very very large than A, then we can neglect the value of A, then neglect value of A, and if neglect value of A, then what is the expression for this equation, this equation कितना हो जाएगा, B is equal to mu naught A square I, and divide by 2 into R square plus A square to the power 1 by 2, and whole power is 3, and you have to neglecting the value of A, then it will be, B is equal to mu naught A square I, and divide by 2 R square power 1 by 2, and whole power is 3, and 2 say 2 cancel हो जाएगा, then B is equal to mu naught A square I, and divide by 2, and R to the power 3, then this is the magnetic field created by the ring, when P is very far away from this ring, that is, R is very very greater than A, so, यहाँ पर हमने variation देख लिया कि P point की variation में यदि आप डालोगे कि पहले तो P point को center पर लेकर के आए, फिर उस P point को circumference पर लेकर के आए, और फिर बहुत जादा किसी एक distance पर हमने उसको रख दिया, यवर दुबारा से देख लेते हैं, this is the magnetic field created by this ring, at any external point P, this equation, and whenever the P is at the center of the ring, that is, R is equal to 0, then this is the expression for the magnetic field, if the point P is at the circumference, it means, R is equal to A, then this is the value of the magnetic field, if R is very, very greater than A, neglecting the value of A, then this is the magnetic field at that point P by that ring, okay, this is all about the Biot-Sever's law, उसकी application, that is the magnetic field due to a ring, okay, thanks.